नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल my show में। तो चलिए दोस्तों, आज हम बात करेंगे F A Q show के बारे में और जानेंगे कि आखिर ये शो बंद क्यों हो गया था। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। यह शो सबसे पहले पोगो चैनल पर टेलीकास्ट किया गया था और बाद में ये शो कार्टून नेटवर्क चैनल पर भी री टेलीकास्ट किया गया था। इस शो के कितने एपिसोड कब से कब तक आए थे, इस बारे में कोई उपयुक्त जानकारी नहीं है। इस शो में प्रतीक सेठी शो को होस्ट करते हैं, जो आपको हमेशा साइंस के बारे में नॉलेज देते रहते हैं तथा नए नए प्रयोग करके हमें हमारे आसपास की सबसे सरल चीज़ों जैसे पानी, हवा, ध्वनि आदि के बारे में नॉलेज देता है और बच्चों को कुछ क्रिएटिव आइडियाज़ देते रहते हैं। और प्रतीक के साथ क्रैश नाम का एक मित्रवत रोबोट भी है जो हमेशा प्रतीक की मदद करता है। इस तरह शो चलता रहता है। अब बात करते हैं कि आखिर ये शो बंद क्यों हो गया था। यह शो साइंस के बारे में बहुत सारी जानकारियाँ देता है, वो भी बड़े ही मज़ेदार तरीके से। शो का कंटेंट यूनिक था जिसे लोगों ने काफ़ी सराहा था, पर बच्चों को शो इतना ज़्यादा पसंद नहीं आया। इतनी तारीफ़ें बटोरने के बाद भी शो के एपिसोड्स ज़्यादा नहीं चल पाए। हालांकि शो में कुछ कुछ कॉमेडी और प्रतीक क्रश की मस्ती भी शो में देखने को मिलती थी, पर ज़्यादातर बच्चों को शो पसंद नहीं आया था, इसलिए शो बंद हो गया था। इस बारे में प्रतीक सेठी ने अपने यूट्यूब चैनल प्रतीक में F A Q show के बारे में बात की है, जिसमें उन्होंने बताया है कि उन्होंने शो को क्यों छोड़ दिया था। उन्होंने बताया है कि उन्होंने शो को इसलिए छोड़ दिया था क्योंकि उनका पोगो चैनल के साथ कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म हो गया था तथा उन्होंने इस शो के नेक्स्ट सीज़न के बारे में बताया कि इस बारे में अभी कोई जानकारी नहीं है, इस शो का नेक्स्ट सीज़न आएगा या नहीं। शो के बंद होने का कारण प्रतीक सेठी का शो को छोड़ने का नहीं था, क्योंकि प्रतीक ने अपनी मर्जी से शो नहीं छोड़ा था। उनका तो पोगो चैनल के साथ कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म हो गया था, इसलिए उन्होंने शो को छोड़ दिया था। शो के बंद होने का कारण शो का पॉपुलर न हो पाना था, इसलिए ये शो बंद हो गया था। तो दोस्तों, क्या आपको ये शो पसंद है? प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें और वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोज़ लाते रहते हैं।